नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सैंडी, sandytech चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों चलिए देखते हैं noida का सेक्टर 67 का इंडस्ट्रियल एरिया। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस इंडस्ट्रियल एरिया में काफ़ी बड़ी-बड़ी फैक्ट्रीज़ हैं और मैं आपको बताऊं कि पूरे noida के अंदर अगर आपको इंडस्ट्रियल एरिया में आपको दिखाऊं या आप दिल्ली के इंडस्ट्रियल एरिया से कंपेयर, कंपैरिजन करते हैं किसी भी कोने से आप, तो आप समझ सकेंगे कि noida का जो इंडस्ट्रियल एरिया है वो कितना वेल Managed है। या आप ओखला ले लीजिए, ओखला इंडस्ट्रियल एरिया ले लीजिए या दिल्ली के किसी भी इंडस्ट्रियल एरिया से ले लीजिए, जबकि योगी और Kejriwal को, योगी जी को और Kejriwal जी को दोनों को सेम टाइम या उसके आगे पीछे समय हो चुका है अपना काम करते वक्त। तो दोस्तों मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से योगी जी काम करते हैं और किस तरीके से Kejriwal जी काम करते हैं, तो वो भी आपको दिखाऊंगा। आप समझ सकते हैं कि आप लोगों ने जितने इंडस्ट्रियल एरिया देखा होगा, आपका Okhla phase 1, phase 2, phase 3, वहाँ का अगर आप कंपैरिजन करते हैं noida के इससे, तो आपको ज़मीन आसमान का अंतर नज़र आएगा दोस्तों काम करने में या किसी चीज़ को वेल मैनेज करने में। तो मैं आपको दिखाऊंगा यहाँ पे कि किस तरीके से, कितनी वेल मैनेज तरीके से इंडस्ट्रियल एरिया को मैनेज किया जाता है। बढ़िया रोड, बढ़िया इंफ्रास्ट्रक्चर, 24 घंटे लाइट और चोरी चिकारी नहीं, कोई ट्रांसपोर्टर से उगाई नहीं, जैसे ओखला इंडस्ट्रियल एरिया में, अ, Kejriwal के लोग करते हैं। ये फैक्ट है दोस्तों, सच बता रहा हूँ आपको। ट्रांसपोर्टर से छीना झपटी वगैरह कर, छीना झपटी वगैरह करते हैं। noida के अंदर आपको इस टाइप से बिल्कुल नहीं मिलेगा। पहली बात मैं आपको बताना चाहूँगा, अ, जो ओखला इंडस्ट्रियल एरिया है वहाँ पे किस तरीके से ज़बरदस्ती उगाई करते हैं, एमसीडी की पार्किंग ना होने के बावजूद भी उससे ज़बरदस्ती लोगों से पार्किंग ली जाती है, ये फैक्ट है। मैं आपको ये दिखाऊंगा कि noida का जो इंडस्ट्रियल एरिया है वो कैसा है। वहाँ पे आप एंट्री कीजिए। ये एक सेक्टर 67 का एक छोटा सा एरिया दिखा रहा हूँ मैं दोस्तों, कभी किसी दिन आपको बड़ा एरिया भी दिखाऊंगा जो इंडस्ट्रियल एरिया है वहाँ पे। तो दोस्तों अब हम चलते हैं noida 67, ये noida का 67 का जो इंडस्ट्रियल एरिया है उसके अंदर मैं एंट्री दिलाऊंगा आपको और वहाँ देखेंगे कि किस तरीके से सहूलत है, कितनी चीज़ें वेल Managed हैं दोस्तों। और यहाँ पे आपको धर्मपाल सत्यपाल ग्रुप की भी फैक्ट्री मिल जाएगी, कई बड़े-बड़े आर्किटेक्ट के ऑफिस मिल जाएंगे, कई बड़ी-बड़ी बिल्डर कंपनियों के ऑफिस भी नज़र आएंगे आपको, बहुत बड़ी गारमेंट फैक्ट्रीज भी हैं यहाँ पर 67 के अंदर, और काफ़ी बड़ा कैंपस है ये, काफ़ी और काफ़ी वेल Managed है। तो दोस्तों उसी तरफ मैं आपको ले जा रहा हूँ दिखाने के लिए कि ज़मीन आसमान का कितना अंतर है। दिल्ली से अधिकतर फैक्ट्रीज क्यों noida में आ जाती हैं काम करने के लिए, क्यों आ रही हैं, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो चलिए देखते हैं दोस्तों, अब एंट्री करते हैं, आपको खुद समझ आएगा। अब दोस्तों हम एंट्री कर रहे हैं 67 noida का इंडस्ट्रियल एरिया। अब देखिए, ये देखिए कि ये लंबी चौड़ी सड़कें, आपको यहाँ पे चीज़ें एकदम वेल मैनेज मिलेंगी। बगल में प्रतीक ग्रुप, जो प्रतीक बिल्डर है, उसका ऑफिस है। रोड पे जाइए, आराम से आप गाड़ी लगाइए किधर भी, कोई आपको बोलने वाला नहीं है, कोई आपसे उगाही करने वाला नहीं है यहाँ पे, कोई आपसे बदतमीज़ी नहीं कर सकता। एकदम clean, neat and clean, first class road, चौड़ी चौड़ी सड़कें। और ऐसा नहीं दोस्तों, एकदम वेल मैनेज सड़कें हैं। मैं आपको बताना चाहूँगा, वेल मैनेज सड़क आप देख सकते हैं, रोड का इंफ्रास्ट्रक्चर देखिए दोस्तों। पहले और भी सरकारें रही हैं, लेकिन इस तरीके से कभी रोड जो रोलर यहाँ चलते नहीं थे जिस हिसाब से अब चलते हैं। देखिए गाड़ियाँ आपको मिलेंगी फैक्ट्रीज़ के, ये फैक्ट्रीज़ हैं दोस्तों, इनके वेल मैनेज ट्रक खड़े रहते हैं आराम से, कोई बोलने वाला नहीं, कुछ नहीं, आराम से यहाँ पे इतना वेल मैनेज है हर चीज़। देखिए ऑफिस है, एक इंडस्ट्रियल एरिया होता है, उनका एक प्रॉपर लुक दिया गया कि आपको इस तरीके से फैक्ट्री इंडस्ट्रियल एरिया बनाना है। देखिए जो गवर्नमेंट का एक आ, मैं कहूँगा अथॉरिटी का, जो यू noida अथॉरिटी है, उसने कितना वेल मैनेज इनको जो इंडस्ट्रियल एरिया है उसको एक क्या बोलते हैं, एक एक व्यू दिया है कि भैया आपको इस तरीके से बनाना है इंडस्ट्रियल एरिया, कांच की बिल्डिंग होनी चाहिए, प्रॉपर तरीके से वेल मैनेज एरिया होना चाहिए, सड़क के किनारे वगैरह आपके पास पार्किंग का एरिया होना चाहिए, सब कुछ कितना वेल मैनेज है। आप यही ओखला में चले जाएंगे तो आपको टूटा फूटा फुटपाथ नज़र आएगा। यहाँ पे आप आइए आराम से, कहीं भी कार पार्क कीजिए, जगह है आराम से पार्किंग कीजिए, कोई आपको दिक्कत नहीं है। इस पूरे एरिया में दिखा रहा हूँ मैं आपको घूम घूम के। ट्रक वाले भी हैं, अपना काम करते हैं, ट्रक खड़ा किया, कोई बोलने वाला नहीं है उनको, कोई उनसे उगाही करने वाला नहीं है। दोस्तों ये यूपी है और यहाँ पे आप समझ सकते हैं, मैं आपको घुमा के लेके जाऊंगा, दोबारा आपको दिखाऊंगा। इस पूरे इंडस्ट्रियल एरिया में आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से चीज़ें मैनेज हो रही हैं यहाँ पर। दोस्तों ओखला इंडस्ट्रियल एरिया क्यों खाली हो गया है, इसका कारण है दिल्ली का जो ओखला इंडस्ट्रियल एरिया है वहाँ से लोग क्यों भाग गए हैं, क्योंकि एक तो वेल मैनेज नहीं है, टूटी फूटी सड़कें हैं, इंडस्ट्रियल एरिया कहने के लिए कितने ऑफिस हैं, कितना पैसा देते हैं उनको, गवर्नमेंट को कितना टैक्स भर रहे हैं दिल्ली गवर्नमेंट को, KEJRIWAL को इतना टैक्स मिलता है, लेकिन फिर भी टूटी फूटी सड़कों के अलावा कुछ नहीं दिया उसने, टूटे फूटे फुटपाथ यही सब देता है वो। लोग अगर कहें कि सिर्फ सिर्फ लोगों को, मैं कहूँगा कि KEJRIWAL जो गवर्नमेंट है सिर्फ लोगों को, पब्लिक को इमोशनली, जैसे कांग्रेस क्या करता, कांग्रेस गवर्नमेंट क्या करती थी, लोगों को बेवकूफ़ बना के अपना उल्लू सीधा करना, वो काम क्या करती है, वही KEJRIWAL जी कर रहे हैं। और आपको दिखा सकता हूँ, ये देखिए, योगी से योगी का कोई कंपैरिजन नहीं है पूरे इंडिया में, मैं कहूँगा कोई भी इंडस्ट्रियल एरिया होगा दोस्तों, पर योगी का कोई कंपैरिजन नहीं है।
आप देखिए यहाँ पे किस तरीके से वेल मैनेज है। यहाँ पे आप ज़बरदस्ती कोई उगाई भी नहीं कर सकता। मैं आपको बता सकता हूँ इस एरिया के अंदर कोई ज़बरदस्ती उगाई नहीं कर सकता। एक फ़ोन कॉल हो गई तो जो उगाई करेगा उसका लिंटर लग जाएगा अच्छी तरीके से। आराम से आप गाड़ी ले जाइए, मैनेज कीजिए, कोई आपको बोलने वाला नहीं है। आराम से आप अपनी गाड़ी खड़ी कीजिए। आपको पूरा इंडस्ट्रियल एरिया दिखा रहा हूँ दोस्तों। ये एक 67 noida 67 एरिया, sector 67, वहाँ पे इंडस्ट्रियल एरिया है। आप समझ सकते हैं किस तरीके से वेल मैनेज है। इवन मैं कहूँगा कि गुड़गांव का जो इंडस्ट्रियल एरिया है उससे भी लाख गुना वेल मैनेज है ये एरिया। सड़कें आप देखिए, इंफ्रास्ट्रक्चर देखिए, इलेक्ट्रिसिटी देखिए, आपको समझ आएगा कि क्या है। मैं आपको दोस्तों ये भी दिखाऊंगा कि बाकी सेक्टर 58, 62, 63 वहाँ पे किस तरीके से इंडस्ट्रियल एरिया या IT parks जहाँ पे बने हुए हैं वहाँ पे किस तरीके से चीज़ें मैनेज हो रखी हैं। आपको समझ आएगा कि किस तरीके से काम होता है। बेसिकली कोई गवर्नमेंट, कोई लोग सिर्फ बेवकूफ़ बना के लोगों को कि जी मैं ऐसा करता हूँ, मुझे काम नहीं करने दिया जाता है, सिर्फ ये बेवकूफ़ वाले टैक्स तो आप लेते हैं, पूरा पेट भर के टैक्स लेते हैं। दिल्ली गवर्नमेंट पूरा जो टैक्स है वो भी पेट भर के लेती है। उनके क्या कहते हैं, चाहे कोई भी डिपार्टमेंट हो, चाहे फायर डिपार्टमेंट हो, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट हो, दिल्ली गवर्नमेंट का पहुंचा रहता है इंडस्ट्रीज़ में उगाई करने के लिए। आपको यहाँ पे इस तरीके से नहीं मिलेगा। एक, एक अगर उसकी आ, मैं कहूँगा कि उसकी अगर एक चोरी पकड़ी गई ना तो उसका पुलिस वाले और अथॉरिटी वाले दोनों लंका लगा देंगे, लिंटर भी लगा देंगे इस एरिया में। आप ज़बरदस्ती उगाई नहीं कर सकते, इस टाइप से है यहाँ पर। कोई आपको उगाई करते नज़र नहीं आएगा, क्योंकि दोस्तों ये यूपी है, ये यूपी है और गौर यहाँ पे योगी का शासन चलता है इस एरिया में। इसलिए मैं मैंने लिखा हुआ है जो जो आपको कंपैरिजन दिया है कि KEJRIWAL, मतलब KEJRIWAL को कोई KEJRIWAL से कोई कंपैरिजन ही नहीं है योगी का। एक आप मतलब आप ये कह सकते हैं कि सूरज को दिया दिखाने के बराबर है। आप सिर्फ क्या कहते हैं, सिर्फ बड़ी बड़ी बातें करें, काम कुछ ना करें। ठीक है, मैंने ऐसा कर दिया वैसा कर दिया। सिर्फ लोग स्कूल देखने नहीं आते दोस्तों। आप दिल्ली में बैठे हुए, दिल्ली हिंदुस्तान की राजधानी है, लेकिन आपने इसे कचरा बना दिया है। 2010 में कांग्रेस ने जो कॉमनवेल्थ गेम हुआ था उसमें घोटाला किया, काम तो किया उसने थोड़ा, लेकिन घोटाला भी ज़बरदस्त किया। दोस्तों अब हम जा रहे हैं डीएस ग्रुप का, सामने देखेंगे डीएस ग्रुप का ऑफिस है एकदम टक्कर पे, तो डीएस ग्रुप का ऑफिस है वहाँ पे। ये सामने एकदम डीएस ग्रुप की फैक्ट्री है, बहुत बड़ी फैक्ट्री है, जहाँ पे आपको मैं कहूँगा कि ये पान मसाला वगैरह बनता है। और आप समझ सकते हैं कितना वेल मैनेज है। चीज़ें चीज़ें देख के समझ आता है कि कोई इंडस्ट्रियल एरिया इसे कहते हैं। दोस्तों एक छोटा सा मैंने आपको एरिया दिखाया है noida 67 sector 67। तो दोस्तों इसी के साथ मैं कहना चाहूँगा मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू दोस्तों।